नमस्कार बच्चों, मैं अशोक यादव एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका RB Classes के प्लेटफॉर्म पर। तो बच्चों, जैसा कि आपको पता है, हम लोग एनटीपीसी चला रहे हैं। आपके एग्ज़ाम की डेट 15 दिसंबर से लगी है और अभी तो आप सरकारी रिजल्ट पे आप अपना स्टेटस भी चेक कर सकते हैं बच्चे, जिन लोगों के एग्ज़ाम हैं। तो हम लोग उसी सिलसिले में अगला टॉपिक लेके आए हैं जो कि डायरेक्शन का है। तो बच्चे, हम लोग पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं कि वन बाय वन आपको सारे टॉपिक क्लियर कराया जाए, Reasoning से लेकर जितनी भी आपकी प्रॉब्लम्स है, जितनी भी क्वेरी है, ताकि वो सॉल्व हो सके। और 30 नंबर का Reasoning का और 30 नंबर का मैथ्स का रोल है बच्चे। अगर आप इसमें अच्छा करते हैं, अच्छे मार्क्स ले आते हैं, तो आपके ऊपर जो रिक्वायरमेंट आपकी रहेगी वो बिल्कुल कम होती चली जाएगी। और ये ऐसे मार्क्स होते हैं बच्चे जिन पे आपका पूरा नियंत्रण होता है, यानी कि Reasoning का कॉन्सेप्ट यदि आपको क्लियर है तो वन बाय वन चीज़ें आपको क्लियर होती जाएंगी। और बच्चे, डायरेक्शन एक ऐसा टॉपिक है जो कि हर एग्ज़ाम में, चाहे बैंकिंग हो चाहे अदर एग्ज़ाम में भी आप देंगे, UPSI देंगे, तो सभी एग्ज़ामों में आपको डायरेक्शन के एक से दो क्वेश्चन ज़रूर मिलेंगे और एनटीपीसी में भी इसका बोलबाला रहने वाला है। तो बच्चों, इसमें भी हमने एक कैटेगरी वाइज क्वेश्चन को लिया है। क्वेश्चन को हमने कैटेगरी वाइज लिया है, यानी कि सबसे पहले हम आपके सामान्य प्रश्न कराएंगे जो कि डायरेक्शन वगैरह से रिलेटेड होते हैं। उसके बाद बच्चे हमने आपको जो मिनिमम डिस्टेंस होता है वहाँ से क्वेश्चन लिया है, फिर हमने डिग्री पर आधारित लिया है, परछाई से रिलेटेड लिया है, यानी कि आपका जो भी यहाँ पे कॉन्सेप्ट पूछा जाने वाला है एग्ज़ाम में, तो सभी से क्वेश्चन हम आपको करा रहे हैं और विधिवत तरीके से वन बाय वन चल रहे हैं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट ना हो। तो बच्चे, आप लोग को पूरा समय मिले इसलिए हमने ये क्लासेस भी आपको प्रीमियर में रखा गया है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आएंगे और चीज़ों को पढ़ेंगे और कॉन्सेप्ट को सीखेंगे। भाई, आपको अगर डायरेक्शन आती है तो बिल्कुल हम आपको कुछ नया सिखाने वाले हैं जो कि आपके एग्ज़ाम में ज़रूर आपको काम आएगा। तो बच्चे चलिए हम अब आपको क्वेश्चन पर लिए चलते हैं और यदि आपको कोई कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम आती है तो आप लोग ज़रूर डिस्कस करेंगे। आपके स्क्रीन पर बच्चे हमने पहला क्वेश्चन लगा दिया है, आपको दिख रहा होगा और आप लोग कोशिश करिएगा। ऑप्शन डी वाला आपका थोड़ा सा उधर हो गया है तो आप लोग डी ऑप्शन पर नज़र बनाए रखिएगा, ठीक है। हालांकि फ़िलहाल आपका स्क्रीन पर लिखा गया है ए बी डी करके ऑप्शन है, तो आप लोग नज़र बनाए रखेंगे और पूरी कोशिश करेंगे आप लोग इसका जवाब देने की। जवाब आप लोगों के चलते रहना चाहिए, कमेंट्स आते रहने चाहिए।
यदि आपको डायरेक्शन का थोड़ा सा भी ज्ञान है बच्चे तो आपका सवाल बन जाएगा। बहुत आसान सा क्वेश्चन है। हमने क्या कहा कि सबसे आसान प्रश्न से हम शुरुआत करेंगे और आपको सारे लेवल कराएंगे जो आपके easy to moderate to high, यानी कि सभी क्वेश्चन यहाँ पर होंगे। तो आई थिंक अब आपके जवाब बच्चे आ गए होंगे और यहाँ पे कुछ हम नया तरीका भी सीखेंगे। पहला आप लोग सिंपल वाला तरीका जो आप लोग करते हैं डायरेक्शन का, अगर आपको ज्ञान है, नॉलेज है, तो बच्चे वहाँ पर जो हम लोग अभी तक सीखते आए हैं, जो क्वेश्चन करते आए हैं, उसी वे में करेंगे। देखिए यहाँ पर सबसे पहले कहा कि श्याम अपने घर से पश्चिम की तरफ चलना प्रारंभ करता है। तो जैसा कि हम लोग चार्ट बनाते हैं हमेशा पश्चिम की तरफ चलना प्रारंभ करता है। थोड़ा सा सीधा लाइन रख लेते हैं बच्चे, यहाँ पर ये हो गया आपका पश्चिम। उसके बाद में कह रहा है कि ठीक है, प्रारंभ करता है कुछ दूर चलने के पश्चात, यहाँ से यहाँ तक मैंने चला दिया, वह अपने बाएं ओर मुड़ता है। यदि आपको पता है आप ऐसे खड़े होते हैं बच्चे, ये आपका जो है राइट हो जाता है, ये लेफ्ट हो जाता है नीचे की तरफ। आप देख रहे होंगे कि ऊपर की तरफ इस तरफ अगर डायरेक्शन होती है, इधर राइट और इधर लेफ्ट। आपको सबको पता है बच्चे इतनी बात, लेकिन फिर भी जिन बच्चों को कुछ भी नहीं पता तो मैं उनके लिए बता दे रहा हूँ बता दे रहा हूँ। यहाँ से कह रहा है कि वह अपने बाएं ओर मुड़ता है और वही दूरी तय करता है। बाएं का मतलब बच्चे हो जाएगा कि नीचे की तरफ मुड़ता है, यानी कि जो डिस्टेंस इसने तय किया था वही डिस्टेंस ये कह रहा है कि फिर तय करता है। के बाद वह अपनी बाईं ओर मुड़ता है, यानी कि अगर आप दक्षिण दिशा में ऐसे खड़े होंगे बच्चे तो यहाँ से भी आपका दायां मतलब बायां मतलब इधर ही हो जाएगा, चूंकि लेफ्ट इधर होगा राइट इधर होगा, आप लोग अच्छे से जानते हैं। तो यहाँ पर आपका इतनी ही दूरी यहाँ पर सेम तरीके से फिर हो जाएगा। उसके बाद कह रहा है कुछ दूर चलने के पश्चात वह दाईं ओर मुड़ता मुड़ जाता है और अंत में वह दो बार बाएं मुड़ता है। मतलब इसके बाद में बच्चे वो कह रहा है कि लेफ्ट में मुड़ जाता है, यानी कि यहाँ से फिर वो कह रहा है कुछ दूर चलने के पश्चात वह दाईं ओर मुड़ जाता है, यानी कि यहाँ पे है तो बच्चे यहाँ पे दाईं ओर मुड़ेगा ऐसे। उसके बाद में कह रहा है अंत में वह दो बार बाएं मुड़ता है, यानी कि आपका बच्चे डायरेक्शन ये हो जाएगा और दो बार बाएं का मतलब आप इधर जाएंगे बच्चे, इस साइड में जाएंगे, यानी कि ये आपका राइट हो जाएगा इस साइड में और इस साइड में लेफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ से जाएंगे लेफ्ट, ये हो जाएगा इस साइड में। उसके बाद में कह रहा है कि एक बार फिर आप लेफ्ट यहाँ पे तय करेंगे तो ये वाली डायरेक्शन आपकी आ जाएगी जो कि आपकी उत्तर की तरफ हो जाएगी। आई थिंक कोई दिक्कत नहीं होगी हुई होगी बच्चे, आप लोग आराम से क्वेश्चन को देख सकते हैं, जज कर सकते हैं।
इसके लिए मैं एक और तरीका बता रहा हूं जो कि बहुत ही सिंपल है। आपको चार्ट बनाने की, डायग्राम बनाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी बच्चे, आराम से आप क्वेश्चन को जज कर सकते हैं। I think यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, एक बार फिर से आप लोग चेक कर सकते हैं। यहाँ से इस तरफ निकला है, उसके बाद में कह रहा है कि वह अपने बाएं तरफ मुड़ता है, राइट इधर लेफ्ट इधर मुड़ गया, ठीक है, वही दूरी तय करता है, फिर वे बाएं मतलब इधर मुड़ेगा, लेफ्ट मिलेगा और यहाँ पर यह डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, ठीक है बच्चे, कोई दिक्कत नहीं। तो वो भी तरीका हम सीख लेते हैं जिससे कि आपको बहुत आसानी से प्रश्न का जवाब मिल जाए। चलिए बच्चे यहाँ पर हम लोग सीख लेते हैं। यहाँ पर कह रहा है, ठीक है, अब हम कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ बिना कॉपी पेपर के भी इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं यहाँ पर मैं आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए कह रहा है कि पश्चिम की तरफ यहाँ पर चला है तो इस तरफ चला होगा, कोई दिक्कत यहाँ पर आने वाली है नहीं बच्चे आपको। फिर यहाँ से बच्चे वो कह रहा है कि कुछ दूर चलने के पश्चात वह अपने बाईं ओर मुड़ता है, मतलब लेफ्ट की तरफ मुड़ता है। बस आप डायरेक्शन लिखते जाइए, ठीक है, और कुछ नहीं करना है उसको। फिर उसके बाद वही दूरी तय करता है, उसके बाद वह अपने बाईं ओर मुड़ता है, यानी कि फिर से लेफ्ट मुड़ता है, ठीक है। फिर उसके बाद कुछ दूर चलने के पश्चात वह दाईं ओर मुड़ जाता है, दाईं ओर मुड़ जाता है बच्चे, और अंत में दो बार बाएं मुड़ता है, यानी कि दो बार आपका लेफ्ट है, ठीक है, यही आपकी डायरेक्शन है। और बच्चे लेफ्ट और लेफ्ट आपका कैंसिल हो जाएगा और थ्री लेफ्ट मिलके अपोजिट डायरेक्शन देते हैं, यानी कि राइट। तीन बार अगर आप बाएं मुड़ते हैं तो बच्चे अपने दाहिनी तरफ चले जाएंगे और आपका दाहिना जो है इधर से बच्चे ये आपका हो जाएगा नॉर्थ की तरफ, यानी कि उत्तर। उत्तर आपका ऑप्शन नंबर ए में है, तो आपका सही जवाब ए हो जाएगा। आपको चार्ट बनाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप आराम से यहाँ पर चीज़ों को सीख सकते हैं। अभी बच्चे तीन बार लेफ्ट मुड़ते हैं तो राइट कैसे होता है, इसको मैं आपको नेक्स्ट क्लास में सिखाऊंगा, जब वहाँ पे मैं कॉन्सेप्ट को क्लियर करूंगा। नेक्स्ट क्लास इन दी मतलब जब आप हमारे क्लास में आएंगे, जब हम लोग इसे शुरू से डायरेक्शन को करेंगे, पेड क्लास में आएंगे बच्चे, वहाँ पे हम आपको बहुत विधिवत तरीके से पढ़ाएंगे, या फिर यूट्यूब पर हम फ्री क्लासेज अवेलेबल करवाएंगे तो सब कुछ क्लियर कर देंगे। अभी प्रैक्टिस क्लास क्लास है तो बच्चे जो बच्चे प्रैक्टिस कर रहे हैं उनका भी क्लियर होता रहे। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चल रहे हैं, क्वेश्चन नंबर दो पर। सवाल आप लोग ध्यान से देखिएगा, उसके बाद बिना कॉपी पेपर के भी ये लगेगा, तो आप लोग देखते रहिए बच्चे और चीज़ों को समझते रहिएगा, समझते रहिएगा, चीज़ों को देखते रहिएगा। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई सुविधा आती है तो आप लोग बताते चलेंगे, चीज़ों को समझते रहेंगे और आंसर देने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन नंबर तीन नहीं, दो लगना है, माफ करिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दो ये वाला है। क्वेश्चन नंबर दो करते हैं, उसके बाद तीन पर चलेंगे। हालांकि इतनी देर में तो आपने उसका भी जवाब ढूंढ लिया होगा। शुरू स्टार्ट में हमने बहुत ही सिंपल तरीके से क्वेश्चन को रखा है, ठीक है। आप लोग आराम से चार्ट बना सकते हैं।
मात्र 10 सेकंड के सवाल हैं, जैसा कि हमने बिना चार्ट के भी आपको करके बता दिया है कि कैसे आप कर सकते हैं बिना चार्ट के भी। तो आप लोग बिना चार्ट के भी क्वेश्चन को बना सकते हैं। ऑप्शन थोड़ा सा इधर उधर हो गया है, उसको आप लोग देखते रहिएगा। यहाँ पर question number two, I think अब इतना टाइम आपके लिए पर्याप्त है, आपने कर लिया होगा। अगर आपको सिंपली बच्चे चार्ट बनाना है तो कोई दिक्कत नहीं, पहले आप चार्ट बना लीजिए, फिर वो अपना तरीका अपना सकते हैं जिससे कि हम लोग क्वेश्चन को कर रहे हैं। और बच्चे बहुत आराम से क्वेश्चन को हम कर रहे हैं, कोई दिक्कत यहाँ पर है नहीं। यहाँ पे देखिए इस बार कह रहा है कि पूरब की तरफ चलना स्टार्ट करता है, क्वेश्चन नंबर दो है, ठीक है। यहाँ पर पूरब की तरफ चलना स्टार्ट कर देता है, इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चे पूरब की तरफ हमने यहाँ पे लगा दिया, कोई दिक्कत यहाँ तक किसी को हुई नहीं होगी। उसके बाद कह रहा है कि कुछ दूर चलने के पश्चात वह अपने बाएं ओर मुड़ता है। अब यहाँ पर बच्चे आप ऐसे खड़े हैं तो आपका लेफ्ट ये हो जाता है, राइट ये हो जाता है। तो लेफ्ट का मतलब यहाँ पर ऊपर की तरफ कह रहा है कि बाएं ओर मुड़ता है। सेम डिस्टेंस आप कर लीजिए, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं, सिर्फ डायरेक्शन से रिलेटेड ही पूछा जाएगा, ठीक है। कुछ दूर चलने के पश्चात वो अपने बाएं ओर मुड़ता है और वही दूरी तय करता है। उसके बाद वह अपने बाएं ओर मुड़ता है, यानी कि फिर से लेफ्ट की बात कर रहा है। आप ऐसे खड़े होंगे बच्चे, इधर राइट इधर लेफ्ट। तो आप अगर अब इमेजिनेशन करा करिए, ऐसे खड़े हैं तो लेफ्ट राइट ये, ऐसे खड़े हैं तो लेफ्ट राइट ये, ऐसे खड़े हैं तो फिर आपका ऐसे हो जाएगा। यानी कि चार डायरेक्शन होती है बच्चे, ये वाला एक, एक ये वाला और एक ये वाली, और बच्चे आपका एक बचता है ये वाला। चार डायरेक्शन होती है, चारों में आपको लेफ्ट राइट क्लियर होने चाहिए, ठीक है। और ये वाली डायरेक्शन ये वाली है, तो इसका लेफ्ट और राइट हमने आपको बता दिया है। उसके बाद वह अपने बाईं ओर मुड़ता है, बाईं का मतलब लेफ्ट की तरफ, और इतनी ही दूरी चला दीजिए, कुछ दूर चलने का मतलब हो गया, ठीक है। कुछ दूर चलने के पश्चात वह दाईं ओर मुड़ जाता है, ठीक है। यहाँ पर दाईं ओर कह रहा है, थोड़ा सा स्पेस कम पड़ रहा है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, हम यहाँ पे क्वेश्चन को ऐसे ही चला देते हैं। हमें चलाने से मतलब है क्वेश्चन को दिखाना है आपको सिर्फ, ठीक है। दाईं ओर मुड़ जाता है और तत्पश्चात वह एक बार फिर से दाएं मुड़ता है, यानी कि एक बार फिर से कह रहा है कि दाएं मुड़ता है, और अंत में पुनः वह और अंत में वह दो बार पुनः अपने दाएं ओर मुड़ता है और वही दूरी तय करता है। यानी कि दाएं का मतलब बायां इधर हो जाएगा बच्चे, दायां इधर हो जाएगा, और यहाँ से फिर इसी पॉइंट पर आ जाएगा। दो बार दाहिने का मतलब फिर से उसी पॉइंट पर आ जाएगा। तो अंत में उसकी डायरेक्शन बच्चे इस तरफ हो जाएगी, यानी कि ये वाली डायरेक्शन, यानी कि पश्चिम दिशा आपका सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर डी। और जिन बच्चों को अभी भी क्लियर नहीं हो रहा है, वो बिल्कुल एक हमने आपको तरीका सिखाया है, आप वहां से भी कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले इसकी डायरेक्शन ये है बच्चे, सॉरी डायरेक्शन आपका पूरब की तरफ है, तो आप बिना चार्ट के भी कर सकते हैं, विदिन बिना कॉपी पेन के ध्यान से देखेंगे यहाँ पे बच्चे ज़्यादा कुछ है नहीं। ये कह रहा है कि पूरब की तरफ इसका मुख है, और अब आप डायरेक्शन चेक कर लीजिए, यहाँ पर पूरब की तरफ चलना प्रारंभ करता है, कुछ दूर चलने के पश्चात वह बाएं ओर मुड़ता है, यानी कि लेफ्ट साइड मुड़ता है, ठीक है।
और वही दूरी तय करता है, उसके बाद वो अपनी बाईं ओर मुड़ता है, यानी कि फिर से लेफ्ट मुड़ता है। बस आप लेफ्ट राइट लिखते जाइए। उसके बाद वो दाईं ओर मुड़ जाता है, यानी कि यहाँ पे कह रहा है कि राइट की तरफ मुड़ जाता है, ठीक है। एक बार फिर से वो दाएं मुड़ रहा है, यानी कि एक बार फिर से हमने राइट लिख दिया, और अंत में भी दो बार राइट मुड़ता है। देखो बच्चे बहुत आसानी से लगेगा, बस आपने लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट लिख लिया। इन दो लेफ्ट राइट को मतलब लेफ्ट राइट और लेफ्ट राइट कैंसिल हो जाएगा। अब बच्चे यहाँ पर दो राइट बच रहा है, और दो राइट या दो लेफ्ट हमेशा अपने जो डायरेक्शन उसकी होती है उसके अपोजिट डायरेक्शन को देता है। यानी कि जैसे ये दो राइट है बच्चे, दो राइट का मतलब यहाँ पे पूरब डायरेक्शन थी, ये अपने विपरीत दे देगा, यानी कि इधर पश्चिम डायरेक्शन आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पर हमने दो चीज़ सीखी, अभी मैं आपको पूरा चीज़ नहीं सिखा रहा हूँ, सिर्फ उसमें से कुछ चीज़ सिखा रहा हूँ। देखो दो राइट का मतलब क्या हो जाता है, अपने अपोजिट डायरेक्शन, और तीन बार लेफ्ट का मतलब क्या हो जाता है, लेफ्ट यानी कि लेफ्ट का अपोजिट राइट। तो आपको मैं जब ये क्लास कराऊंगा, डायरेक्शन जब मैं टॉपिक कराऊंगा, तो उसमें मैं वन बाय वन सारी चीज़ें आपको क्लियर कराऊंगा। लेकिन यहाँ पे बच्चे मैं सिर्फ आपको उसी पॉइंट्स को क्लियर करा रहा हूँ जो पॉइंट्स हमारे सामने आ रहे हैं। तो I think आपको क्लियर हो रहा होगा। यदि कोई दिक्कत आ रही है, कोई असुविधा आ रही है, तो आप लोग ज़रूर बताते चलेंगे, बच्चों को बताएंगे कि हाँ भाई ये दिक्कत है या ये परेशानी है, ठीक है बच्चे। तो I think अब आपको क्लियर हो गया होगा, आंसर भी बच्चों के आ रहे होंगे सही जवाब। लेकिन जल्दी कैसे आंसर करना है वो तरीका भी हम आपको सिखा रहे हैं डायरेक्शन में, तो आपको क्लियर हो गया होगा। अगला सवाल हम लोग चलेंगे क्वेश्चन नंबर तीन, और आपके स्क्रीन पर बच्चे लगा है। सवाल को आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे और उसके बाद जवाब देने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर लगा है बच्चे, आप लोग इस बार आपको चार्ट की मदद लेनी पड़ेगी, चूंकि आपको बताना है बच्चे डिस्टेंस बताना है, कितना डिस्टेंस आएगा, दूरी आप तभी बता पाएंगे जब आप चार्ट को क्लियर करेंगे। डायरेक्शन, सिर्फ डायरेक्शन बताना हो तो वहाँ आपको चार्ट बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप बिना चार्ट बनाए भी डायरेक्शन को पता कर सकते हैं। चलेंगे बच्चे, I think आपके 30 सेकंड 40 सेकंड से ज़्यादा हो गए। ऐसे सवाल आपके ज़्यादा टाइम बिल्कुल नहीं लगते हैं। I think आपका क्लियर हो गया होगा। तो ऑप्शन नंबर तीन में जिन बच्चों के जवाब ऑप्शन नंबर ए आ रहा है बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर ए का मतलब बच्चे यहाँ पे 19 के उन्नीस के आगे यानी कि किलोमीटर है तो किलोमीटर में ही आएगा आंसर। चलिए देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि राम अपने घर उत्तर की तरफ चार किलोमीटर की दूरी तय कर रहा है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोग चार किलोमीटर की दूरी तय करा देंगे और उसके बाद आगे पढ़ेंगे।
उसके बाद वह अपने बाईं ओर मुड़कर आठ किलोमीटर की दूरी तय करता है। तो यहाँ पर आपको लेफ्ट और राइट बहुत क्लियर होना चाहिए। इधर आपका बच्चे हो गया राइट, इधर आपका हो जाता है लेफ्ट। तो कहता है कि वह अपने बाईं ओर मुड़कर आठ किलोमीटर की दूरी, यानी कि इधर मुड़कर थोड़ा सा चार से आप ज़्यादा ले लीजिएगा, आठ किलोमीटर, ये किलोमीटर में है बच्चे, ठीक है, आठ किलोमीटर की दूरी तय करता है। उसके बाद वह अपने दाईं ओर मुड़ता है। देखो बाईं ओर मुड़ेगा तो यही डायरेक्शन आएगा, लेकिन अगर दाईं ओर कहेगा तो अपने अपोजिट चला जाएगा। आप ये भी जानते रहिए, आप एक कॉन्सेप्ट ये भी समझिए, जैसे यहाँ से ये है लेफ्ट की तरफ, तो लेफ्ट की तरफ आपका हमेशा एक बॉक्स टाइप में बनाता चला जाएगा। और यहाँ पर आपको ये ध्यान देना है कि राइट मतलब आपके अपोजिट, लेफ्ट कहता तो नीचे ही आ जाता, लेकिन उसने लेफ्ट कहा नहीं और फिर लेफ्ट कहता तो वहीं पहुंच जाता। ये सब कॉन्सेप्ट आपको क्लास में क्लियर कराए जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आठ किलोमीटर हो गया। यहाँ पर दाहिनी ओर कह रहा है बच्चे कितना चल रहा है, पंद्रह किलोमीटर यहाँ पे चल रहा है। तो थोड़ा सा डिस्टेंस मैं ऊपर कर दे रहा हूँ, पंद्रह किलोमीटर चल रहा है। उसके बाद में कह रहा है दाईं ओर मुड़कर फिर से आठ, यानी कि इसी के पैरेलल चलेगा यहाँ पे, यानी कि ये आ जाएगा यहाँ पे। तो बच्चे आपसे पूछ रहा है कि प्रारंभिक बिंदु से अंतिम बिंदु की दूरी क्या है, यानी कि यहाँ से आपको डिस्टेंस पता करना है यहाँ तक की। अब ये डिस्टेंस आपको कैसे पता चलेगा बच्चे, यहाँ पर ये पंद्रह किलोमीटर है तो ये भी आपका पंद्रह हो जाएगा और चार किलोमीटर ये है, तो टोटल आपका पंद्रह प्लस चार बराबर उन्नीस किलोमीटर यहाँ पे आंसर आ जाएगा। I think सबका आ गया होगा, बहुत छोटी सी चीज़ है, कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे I think किसी को दिक्कत नहीं आ रही होगी। और यदि बच्चे समझ में आ रहा है तो सेशन को आप लोग लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को सीखते रहिए। और बच्चे यदि कैलकुलेशन में या कभी कोई दिक्कत आ जाती है तो आप लोग ये भी बताया करिए कि हाँ सर यहाँ पे आप गलत हो रहे हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है बच्चे माइंड में कुछ चल रहा होता है या ध्यान वहाँ पे नहीं जाता है कॉन्सेप्ट की तरफ, तो गलतियाँ हो जाती हैं, एरर हो जाता है। तो आप लोग ये बताया करा करिए कि हाँ सर यहाँ पे आप थोड़ा सा गलत हैं। तो जहाँ पे हम लोग गलत होंगे ऐसा कई बार हो जाता है, तो यहाँ पे लेकिन क्वेश्चन एकदम बिल्कुल आपका क्लियर है, 19 जवाब आएगा। और यदि कोई ऐसी दिक्कत होती है, सुविधा होती है, तब हम बात कर रहे हैं। और ऐसा नहीं कि आप हर क्वेश्चन में करेंगे, हर क्वेश्चन में आप अपना कॉन्सेप्ट नहीं लगाएंगे। जो आपको आंसर बताया जा रहा है लगभग 99% एक्यूरेट होता है, एक परसेंट में प्रॉब्लम आ जाती। चलेंगे बच्चे, आप लोग बताएंगे इसमें क्या जवाब आएगा, क्वेश्चन को करेंगे। क्वेश्चन नंबर चार का जवाब देंगे। ये भी मैंने आपको बहुत इजी तरीके से कराया है, सिंपल सा क्वेश्चन है, आप लोग इसे बताने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर क्या होगा, क्वेश्चन नंबर चार का जवाब आप लोग बताएंगे। आपके स्क्रीन पर लग चुका है क्वेश्चन नंबर चार।
और बिल्कुल टाइम आपको दिया जा रहा है, टाइम आपको पर्याप्त हम दे रहे हैं ताकि आपको बस क्वेश्चन हम लोग सिखाते रहें। अभी आपको बेसिक क्लियर करा रहे हैं बच्चे, तो आपको बेसिक क्लियर ही पॉइंट आपका क्लियर होता रहे, बेसिक में कोई प्रॉब्लम ना आए, चीज़ों को आप लोग सीखते रहें, ठीक है। अब यहाँ पर समझेंगे क्वेश्चन नंबर चार में आई थिंक जिन बच्चों के जवाब ऑप्शन नंबर बी आए हैं यानी कि इक्कीस मीटर, उनके बिल्कुल सही जवाब हैं। यहाँ पर किलोमीटर के है कि मीटर में आप लोग चेक कर लीजिएगा, जो जिसमें है उसमें वैल्यू उसी में दी गई है, चूँकि किलोमीटर मीटर में कोई कंफ्यूजन नहीं किया है। अगर करना होता तो एक बार वो किलोमीटर में आंसर देता, एक बार मीटर में देता। चलेंगे बच्चे, यहाँ पर कह रहा है कि दक्षिण की तरफ सात मीटर, यानी कि इस तरफ जो डायरेक्शन है बच्चे यहाँ से यहाँ तक की, वो कह रहा है कि सात मीटर की दूरी तय कर रहा है, ठीक है। उसके बाद वह अपने बाईं ओर मुड़कर बीस मीटर की दूरी तय करता है, यानी कि यहाँ से बच्चे वो लेफ्ट मुड़ा है। लेफ्ट का मतलब आप ऐसे खड़े होंगे तो लेफ्ट ये हो जाएगा, राइट ये हो जाएगा आपका। तो लेफ्ट की तरफ यहाँ पे कितना कह रहा है बच्चे, कह रहा है कि 20 मीटर की दूरी तय करता है, यानी कि 20 मीटर की दूरी तय कर रहा है। उसके बाद यह प्रक्रिया बाईं ओर मुड़कर वह दो बार दोहराता है। इस दौरान वह एक बार कह रहा है कि सात मीटर और एक बार 20 मीटर, यानी कि लेफ्ट में मुड़ने का मतलब है कि यहाँ पर इसके पैरेलल दूरी कह रहा है कि सात मीटर है इसके पैरेलल बच्चे, और एक बार इसके पैरेलल कह रहा है कि 20 मीटर, यानी कि अपने इसी बिंदु पर वो पहुंच रहा है। उसके बाद में कह रहा है कि अंत में वह अपने दाईं ओर घूमकर 14 मीटर की दूरी तय करता है, यानी कि ये वाला डिस्टेंस, और यहाँ से बच्चे ये 14 मीटर चला जाएगा तो आपका जो बचेगा ये वाला, यहाँ तक डिस्टेंस कैसे कवर होगी, ये आपका 14 है और ये 7 है, अगर हम दोनों को ऐड कर ले रहे हैं तो 21 मीटर आपका सही जवाब होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका क्लियर है। और किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट है तो आप लोग बताते चलिएगा। और आई थिंक जिन बच्चों ने थोड़ी बहुत भी क्लास की होगी उनको समझ में आ रहा होगा, और जो बच्चे बिल्कुल नए हैं, बिल्कुल डायरेक्शन के बारे में जानते नहीं हैं, उनकी जब क्लास होगी, चाहे यूट्यूब पर हम क्लास कभी लगाएंगे या फिर हमारी प्लेट पेड क्लास में आपकी क्लासेज लगेंगी, तो वहाँ पर आपके सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाएंगे। जो कोई दिक्कत होगी, जो कोई सुविधा होगी, वहाँ पर मैं आपको डायरेक्शन भी बताऊंगा और तीन बार लेफ्ट मुड़ने पर राइट कैसे आता है वो भी बताऊंगा, दो बार राइट है या दो बार लेफ्ट है तो वहाँ पे बच्चे कैसे आपका हो रहा है वो भी बताऊंगा मैं, सब कुछ यानी कि आपका क्लियर कराऊंगा। लेकिन अभी आपकी प्रैक्टिस सेशन में आपको उतनी चीज़ें क्लियर करा सकते हैं जितना आपको टाइम मिल रहा है। चलेंगे बच्चे अगले क्वेश्चन नंबर की तरफ चलेंगे। यहाँ पर इसका जवाब हम करने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पर कौन सा जवाब सही होगा। ऑप्शन नंबर डी थोड़ा सा बच्चे पीछे की तरफ है, आप लोग उसको ध्यान देते रहिएगा। ए बी सी आपके दिख रहा होगा, डी वाला आपका लेफ्ट में चला गया है थोड़ा, तो आप लोग उसको ध्यान देते रहिएगा। आप आंसर बताएंगे यहाँ पर कौन सा आंसर हो जाएगा, बताएंगे बच्चे यहाँ पर कौन सा जवाब आपका आएगा।
बताएंगे बच्चों। चलिए जवाब आपके आने चाहिए और सब लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे कि कौन सा जवाब यहाँ पे हो रहा है। अब देखिए बच्चे इसको कैसे करते हैं, थोड़ा सा नया क्वेश्चन ज़रूर लग रहा होगा आपको, क्योंकि हमने सारे टाइप के सारे वैरायटी के क्वेश्चन डाले हैं ताकि आपके जो एक से दो नंबर एग्जाम में आने वाले हैं ये आपको बिल्कुल पूरी तरह से ये मार्क्स मिल जाए। अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि दक्षिण दिशा में चेहरा किए हुए, यानी कि जाहिर सी बात है कि वो इस तरफ साउथ की तरफ चेहरा किया हुआ व्यक्ति है। कह रहा है कि मुड़ने का कौन सा क्रम उसे पूरब दिशा में ले जाएगा। अब आपको पता है कि पूरब दिशा आपकी ये वाली होती है, तो ये डायरेक्शन आपकी क्या हो जाएगी बच्चे, इस तरफ अगर आप साउथ में खड़े हैं तो इस तरफ आपका यानी कि लेफ्ट वाली डायरेक्शन, अगर आप लेफ्ट में मुड़ जाएंगे तो पूरब दिशा में जाएंगे। और यहाँ पे इसी को चेक करना है, लेकिन यदि आप सभी ऑप्शन को चेक करते हुए चलेंगे कि एक बार यहाँ से दक्षिण की तरफ मुड़ा है, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट मुड़ाएंगे तो I think आपका पूरा का पूरा टाइम लगभग पाँच से सात मिनट चला जाएगा। और बच्चे ये हमें एग्ज़ाम में करना नहीं है, एग्ज़ाम में हमें टाइम बचाना है, तो आपको विद इन सेकेंड हम आपको सिखा रहे हैं कि कैसे आप लोग आंसर देंगे। यहाँ पर देखते हैं बच्चे, देखो यहाँ पर हमें ज़रूरत है एक लेफ्ट की, और लेफ्ट की कैसे चेक करेंगे। देखो यहाँ पर left right left right left right cancel हो जाएगा, यहाँ पे तो जीरो आ जाएगा, कोई मतलब नहीं निकलेगा। यहाँ पे राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट, मैंने आपको जिनको बच्चों को नहीं पता वो समझ लीजिए कि एक राइट और प्लस एक लेफ्ट, ये बच्चे हमेशा हो जाता है कैंसिल, कैंसिल हो जाता है, यानी कि सेम डायरेक्शन आ जाती है एक राइट मुड़ने पर और एक लेफ्ट मुड़ने पर। आप लोग मुड़ के देख लीजिएगा। और यहाँ पर बच्चे देखेंगे right right left right left cut जा रहा है, आपके तीन राइट बच रहे हैं। और मैंने आपको अभी बताया कि तीन राइट अगर तीन बार आप अपने दाहिने मुड़ेंगे तो अपने अपोजिट डायरेक्शन में चले, अपोजिट यानी कि साइड में चले जाएंगे, डायरेक्शन में नहीं। दो बार लेफ्ट या दो बार राइट मुड़ने पर आप अपोजिट डायरेक्शन में जाते हैं, लेकिन तीन बार राइट या तीन बार लेफ्ट मुड़ने पर आप अपने साइड के अपोजिट जाते हैं, यानी कि तीन बार राइट मुड़ेंगे तो आप लेफ्ट में चले आएंगे। और लेफ्ट में ही बच्चे हमें रिक्वायरमेंट थी, तो I think आपके सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। ये भी नहीं सही होगा क्योंकि तीन लेफ्ट और तीन राइट हैं, ये भी आपके कैंसिल हो जाएंगे, तो ऑप्शन नंबर सी आपके बिल्कुल सही है। अप्रोच आपको कैसे लग रही है बच्चे, आप लोग जवाब देते रहेंगे। कोई दिक्कत कोई असुविधा आ रही हो तो आप उसको भी बताएंगे कि हाँ सर यहाँ पे मुझे सीखने में प्रॉब्लम आ रही है, तो मैं आपको दूसरे तरीके से बताने की कोशिश करूँगा, कॉन्सेप्ट को फिर से बताऊँगा। लेकिन बच्चे आप लोग बताते चलिएगा कि हाँ सर क्लासेस कैसी लग रही हैं आपको, कोई भी दिक्कत कोई भी असुविधा नज़र आ रही हो तो आप बिल्कुल बताएंगे।
और हमने सभी टाइप के क्वेश्चन, इसीलिए बच्चे एग्जाम में आपके कोई भी दिक्कत ना हो, सभी टाइप के क्वेश्चन हमने आपके रखे हुए हैं। अब यहाँ पर मैंने एक और क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस के लिए दे दिया है ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। उसी क्वेश्चन को एक बार मैंने फिर से थोड़ा सा इस बार क्वेश्चन को चेंज किया है, लेकिन पैटर्न आपका वही है, जो पैटर्न आपका था पहले वही सेम पैटर्न है। आप लोग क्वेश्चन को पढ़ेंगे, उसके बाद जवाब देने की कोशिश करेंगे। और आई थिंक टाइम मैं आपको बहुत पर्याप्त दे रहा हूँ, टाइम का कोई इशू नहीं है। आप लोग जवाब देते रहेंगे, क्वेश्चन को करते रहेंगे और फटाफट करते रहेंगे भाई, ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हो पाए। अब देखिएगा यहाँ पे कह रहा है बच्चे कि उत्तर दिशा में, यानी कि यहाँ पे उसका चेहरा है, कह रहा है मुड़ने का कौन सा क्रम उसे पश्चिम दिशा में ले जाएगा। तो आप यहाँ पर क्लियर कर लीजिए कि इस तरफ आपको ले जाना है। तो आप अगर ऐसे नॉर्थ में खड़े हैं तो लेफ्ट मुड़ेंगे कि राइट मुड़ेंगे? आप कहोगे कि सर हम लेफ्ट मुड़ेंगे, यानी कि इस तरफ आपको बाएं तरफ मुड़ना है, लेफ्ट मतलब बायां। अब आपको ऑप्शन में अपने चेक करना है कि किस ऑप्शन में बायां आ जाएगा, बस आपका आंसर हो जाएगा। देखो लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, इस बार ये हो गया कैंसिल, और चार बार राइट मतलब उसी दिशा में आ जाएगा, ये भी कोई जवाब नहीं होगा। थ्री लेफ्ट थ्री राइट ये भी कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पे left right left right cancel, और एक लेफ्ट बचेगा बच्चे, और आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। लेफ्ट में उड़ेंगे तब आप पश्चिम दिशा में आ जाएंगे। आई थिंक सभी बच्चों का क्लियर हो रहा होगा। यदि क्लियर हो रहा है बच्चे, आपको समझ में आ रहा है, तो आप लोग एक बार लाइक कर दीजिए सेशन को और शेयर कर दीजिए, और कमेंट्स लगातार करते रहा करिए बच्चे। अपने जितने भी एजुकेशन वाले ग्रुप हैं वहाँ पे चीज़ों को आप लोग शेयर करा करो, और बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग हमसे जुड़ेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को समझेंगे, कॉन्सेप्ट को समझते रहेंगे, तो आपके आई थिंक कोई दिक्कत आपको सुविधा नहीं होने वाली है। चलेंगे अपने अगले सवाल की तरफ बच्चे, और हम लोग वन बाय वन सारे क्वेश्चन आपको करा रहे हैं, कोई दिक्कत कोई सुविधा आपको नहीं आएगी, मतलब सारा कुछ कराएंगे, कुछ भी ऐसा नहीं है कि आपको एकदम बेसिक कराएंगे या आपको अच्छे क्वेश्चन नहीं लेंगे, सभी प्रकार के क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर रहेगा। इसको जवाब देने की कोशिश करेंगे बच्चे, थोड़ा सा नया कॉन्सेप्ट है, आप सभी कॉन्सेप्ट को सीखते रहेंगे और हमारी क्लास में रहेंगे तो बच्चे आप हमेशा सीखेंगे नया चीज़। मैं आपको ज़रूर सिखाने की कोशिश करता हूँ, नए नए पॉइंट्स आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ, कैसे आप लोग टाइम बचा पाओ, कैसे अपने जवाब को आप लोग सही कर पाओ बच्चे। इस बार थोड़ा सा चेंज है, थोड़ा सा यहाँ पे चेंज है, डायरेक्शन मैंने थोड़ा सा चेंज कर दिया है।
चलेंगे इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा आपको बताने की, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, कह रहा है कि एक व्यक्ति अपने घर से चलकर पांच बार बाएं, सात बार दाएं और तीन बार बाएं मुड़ता है तो स्वयं को उत्तर दिशा में जाते हुए पाता है। यानी कि जो उसकी लास्ट डायरेक्शन है बच्चे वो उत्तर दिशा है। आपसे पूछ रहा है कि तो उसकी प्रारंभिक दिशा ज्ञात करो। अब बच्चे आपको बहुत क्लियरली समझना है कि अगर वो प्रारंभिक दिशा दो ही हो सकती है, या तो इस तरफ पूरब की तरफ, पूरब की तरफ होगी तो सॉरी हाँ पूरब की तरफ होगा तो यहाँ पर लेफ्ट की तरफ वो यदि मुड़ जाएगा तो वो पहुंच जाएगा बच्चे आपका उत्तर की तरफ। और ये प्रोबेबिलिटी ये है कि अगर इस तरफ मुख हुआ तो बच्चे इस तरफ राइट मुड़ेगा तो जाके, यानी कि मुख इसका पश्चिम दिशा में हुआ और ये राइट मुड़ जाएगा तब जाके उत्तर में पहुंच जाएगा। आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। लेकिन अब ये कैसे पता चले कि हमें लेफ्ट आएगा कि राइट आएगा, अब हम ये कैसे पता करेंगे, यहाँ से पता करेंगे। देखिए पांच बार वो कह रहा है कि लेफ्ट चला, सात बार राइट कह रहा है बच्चे। अभी जो वो कह रहा है सिर्फ आप उतारते जाइए। उसके बाद कह रहा है कि तीन बार फिर से लेफ्ट मुड़ता है। अब आप बातों को समझिएगा, पहले जितने टोटल लेफ्ट और जितने टोटल राइट हो रहे हैं पहले उनको आप कर लीजिए। तो पांच लेफ्ट इधर हैं, तीन लेफ्ट इधर हैं, ये हो गए आठ लेफ्ट। उसके बाद बच्चे है आपका सात बार राइट, तो सात बार लेफ्ट और सात बार राइट कैंसिल हो जाएगा तो आपका बचेगा एक बार लेफ्ट बचे। और एक बार लेफ्ट यदि बच रहा है यानी कि लेफ्ट में आपको मुड़ना है, तो हमने कहा कि लेफ्ट में मुड़ेंगे तो आपका मुख इधर पूरब की तरफ होगा, तो आप लेफ्ट की तरफ मुड़ेंगे तो आप उत्तर पहुंच जाएंगे, ये वाली डायरेक्शन। I think आपको बहुत क्लियर हो रहा होगा बच्चे। दक्षिण की तरफ तो कोई सवाल ही नहीं है, यानी कि दो डायरेक्शन थी, मैंने आपको क्लियर करा दिया। अंत में आपका लेफ्ट बच रहा था और एक बार यदि आप पूरब की तरफ ऐसे मुंह करेंगे और लेफ्ट मुड़ेंगे तब आप उत्तर की तरफ पहुंच जाएंगे। I think आपको क्लियर हो गया होगा, क्लियर हो गया होगा। किसी बच्चे को कोई डाउट है तो आप लोग बताइए भाई। प्रीमियर क्लास है, हम लाइव में आपको है नहीं वो नहीं सिखा पाएंगे कि आपको एडवांस प्रॉब्लम तो नहीं दूर कर पाएंगे, लेकिन बच्चे अगले सेशन में मैं उस चीज़ को लूँगा और मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि आपको कोई प्रॉब्लम ही ना आए, कोई दिक्कत ना आए। इतने अच्छे अच्छे आपको कॉन्सेप्ट सिखा दे रहे हैं बच्चे कि उसकी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। ठीक है बच्चे, चलेंगे अगले सवाल की तरफ। हम चलेंगे बच्चे यहाँ पे अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे हम अपने। अगला सवाल आपको ये दिख रहा है और इसमें आप लोग आंसर बताने की कोशिश करेंगे कि क्या जवाब आपका आने वाला है। अपने जवाब को आप क्लियर करते हुए चलेंगे। क्वेश्चन नंबर आठ है बच्चे, सभी लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पर क्या आंसर होगा। आंसर आप अपना बताते चलेंगे बच्चे।
आई थिंक अब आपको जो हमने अप्रोच बताई है बहुत अच्छी अप्रोच है बच्चे, आप लोग आराम से क्वेश्चन को कर पाएंगे, कोई दिक्कत आपको आने वाली है नहीं, लेकिन फिर भी हम आपको क्लियर करा दे रहे हैं। लास्ट में डायरेक्शन देखो आपकी पश्चिम दिशा है, यानी कि ये वाली दिशा है। तो बच्चे हम अब चेक कर लेते हैं। अब देखो हमारे पास दो विकल्प हैं, या तो इस तरफ या तो इस तरफ मुख। और यदि इस तरफ उत्तर की तरफ खड़े हैं तो बच्चे यहाँ से पश्चिम जाने के लिए हमें लेफ्ट मुड़ना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ मैं अगर ऐसे खड़ा हूँ, नहीं सॉरी, यहाँ पर राइट मुड़ना पड़ेगा। अगर दक्षिण की तरफ मेरा मुख होगा तो हम राइट मुड़ेंगे, और यदि इस तरफ होगा उत्तर की तरफ तो यहाँ पर हम लेफ्ट मुड़ेंगे। अब आएगा क्या इस पर डिपेंड करता है इस सिचुएशन। अब चेक कर लीजिए, 22 बार बाएं 35 बार दाएं, तो 22 लेफ्ट है 35 राइट है, तो 22 बार लेफ्ट और लेफ्ट, और ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। 22 बार लेफ्ट है यानी कि 22 बार राइट कैंसिल हो जाएगा बच्चे, ये आपका 22 बार राइट जो है ये कैंसिल हो गया। तो अब आपका कितना राइट अभी रिमेनिंग है, 13 बार राइट अभी बचा हुआ है, और 13 में से बच्चे 12 बार जो है राइट आपका 12 बार राइट उतना ही आ जाएगा। यानी कि जब आप कोई भी जगह पे 4 बार राइट ले लोगे या 4 बार लेफ्ट ले लोगे तो आप उसी जगह पे उसी बिंदु पर वापस आ जाते हो। तो आपको इतनी बात पता होनी चाहिए। यहाँ तक आपको ज़ीरो आ जाएगा, उसी वही बिंदु आ जाएगा, यानी कि आपका बचेगा फिर एक राइट। और एक बार राइट का मतलब क्या हो जाएगा, आपका मुख किस तरफ होगा बच्चे, दक्षिण की तरफ। यानी कि जो आपकी प्रारंभिक डायरेक्शन होगी वो दक्षिण की तरफ होगी। जब आप दक्षिण की तरफ रहोगे, अंत में आप राइट मुड़ोगे, जो एक बच रहा है वही आपका जवाब हो जाएगा। यानी कि आपका आंसर क्या आएगा बच्चे, दक्षिण, ऑप्शन नंबर बी आपका होगा, यही आपका सही जवाब होगा। चलेंगे, आई थिंक आपको क्लियर हो रहा हो तो एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए, एक बार शेयर कर दीजिए। और ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चे, ये अगर क्वेश्चन आ जाता है तो यहाँ पे आपको प्रॉब्लम ज़रूर फील होगी, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्शन नहीं पता होता है, प्रारंभिक डायरेक्शन नहीं दिया है क्वेश्चन। जैसा कि हम आपको बिल्कुल प्रयास करते हैं कि हमेशा नए नए कॉन्सेप्ट सिखाने की कोशिश करें, जो आप लोग यूजुअल क्वेश्चन करते हो उससे हटके क्वेश्चन रहता है। इसमें आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो है प्रारंभिक दिशा नहीं पता है। चलिए बच्चे हम आपको ये सिखा दे रहे हैं, चूँकि पहला क्वेश्चन है और जो बच्चे जवाब दे पा रहे होंगे बहुत बढ़िया है, जो नहीं दे पा रहे हैं जरा समझेंगे। कह रहा है कि शंकर अपने विद्यालय से चार किलोमीटर सीधे चलता है। अब यहाँ पे कोई डायरेक्शन नहीं दिया है कि किस तरफ से वो चलना प्रारंभ करता है। तो आप लोग यहाँ पे करेंगे बच्चे <coughs> इस तरफ उत्तर की तरफ पहले हम लोग चल लेंगे। हम आपको सिखा रहे हैं जब कोई डायरेक्शन नहीं दिया हो तो नॉर्थ की तरफ आपको चलना स्टार्ट करना है। किस तरफ, नॉर्थ की तरफ। यानी कि अब हम नॉर्थ की तरफ चल गए हैं चार किलोमीटर। अभी मैं आपको बता रहा हूं कि करना क्या है लास्ट में। तत्पश्चात वह अपने दाईं ओर मुड़ता है और तीन किलोमीटर चलता है। यहाँ पे दाईं ओर मुड़कर तीन किलोमीटर चला। अब आप चीज़ों को देखते रहिएगा, समझते रहिएगा।
कह रहा है पुनः वह अपने घर पहुंचने के लिए दाएं मुड़कर दो किलोमीटर चलता है, यानी कि यहाँ से बच्चे लेफ्ट ये है, राइट नीचे की तरफ हो जाएगा, यहाँ पे दो किलोमीटर। अब बच्चे कह रहा है कि यदि उसका घर विद्यालय से दक्षिण पूरब दिशा में स्थित। अब प्रॉब्लम आपको यहाँ पे आएगी, आपने ये डायरेक्शन आपने माना हुआ है। अब आप इस बात को ऐसे समझिए कि जो आपने डायरेक्शन मानी है वो डायरेक्शन आपका आ गया है बच्चे, ये उत्तर और पूरब, उत्तर पूरब आया है, लेकिन वो आपको कह रहा है कि आपकी जो डायरेक्शन आनी चाहिए वो दक्षिण पूरब दिशा, यानी कि बच्चे आपकी डायरेक्शन ये वाली आनी चाहिए। अब बस कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, जो आपने डायरेक्शन मानी है और जो रियल डायरेक्शन है इसके कितना डिग्री है, तो डिग्री का मतलब आप लोग अच्छे तरह से जानते हैं। जैसे यहाँ पे आठ डायरेक्शन होती हैं बच्चे और सब में 45-45 डिग्री का डिफरेंस होता है, ये आप जानते होंगे, यानी कि ये टोटल 90 डिग्री होता है, अगर बीच में है तो ये 45 डिग्री हो जाता है, आपको अच्छी तरह से पता होगा इतनी बात। तो यहाँ पे बच्चे ये जो है 90 डिग्री क्लॉकवाइज चला जाएगा, 90 डिग्री यानी कि ये जो डायरेक्शन ये वाली है आप जहाँ पे रुके हुए हैं और जो आपका सही वाला डायरेक्शन है, यहाँ से आप 90 डिग्री चलेंगे क्लॉकवाइज में तो आप उस दिशा में पहुँच जाएंगे जहाँ पे ये बता रहा है। तो बहुत इजी है। अब उसके बाद में आपने जो डायरेक्शन मानी है यानी कि मानक डायरेक्शन है उत्तर, अब यहाँ से आप 90 डिग्री क्लॉकवाइज घूमेंगे, यानी कि जो ये वाली डिग्री आई है वही सेम टू सेम आप यहाँ से बच्चे बच्चे यहाँ पे देख रहे हैं 90 डिग्री क्लॉकवाइज, मतलब आप पूरब दिशा में पहुँच जाएंगे। आप यहाँ से भी कर सकते थे ऐसे पूरब दिशा, इस यहाँ पे मैंने इसलिए नहीं किया कि वहाँ पे आपको दिख, दिखता कम, ठीक है बच्चे। तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा पूरब, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जिन बच्चों के जवाब आए हैं बहुत बढ़िया है। इसके बाद बच्चे हम लोग लास्ट क्वेश्चन करेंगे, आखिरी। चलिए बच्चे अगला क्वेश्चन यानी कि लास्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन। आज बच्चे थोड़ा सा समय का अभाव हो गया, हम लोग थोड़ा सा टाइम आपको आज नहीं दे पा रहे हैं किसी भी कारणवश, कारण हम आपको बाद में क्लियर करा देंगे, लेकिन ये क्वेश्चन आप स्क्रीन पर लगा है और बच्चे मैं थोड़ा सा इधर हो जा रहा हूँ, आप लोग क्वेश्चन को देख लीजिए, पढ़ लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद उत्तर कमेंट करिएगा। मैं इसका सोल्यूशन आपको नेक्स्ट क्लास में दूंगा, क्योंकि इसके बाद अभी आपकी एक और क्लास चलने वाली है, तो सर आ चुके हैं वहाँ पर, तो अगली आपकी क्लास जो होगी वो आपको मिलने वाली है, इसलिए ये क्लास यहीं पर रोकी जा रही है। आप लोग इसका कमेंट बताइएगा। चलिए हम आपको नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे बच्चों।